नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और आज है 8 जनवरी, इसी के साथ अपना नया करंट अफेयर क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे, बाइंड स्कीम के बारे में देखेंगे, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड अभी रिलीज़ किए गए हैं तो उनके बारे में पढ़ेंगे। साथ ही साथ पूरा नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को अभी अप्रूव कर दिया गया है, तो इसके अंदर क्या-क्या होगा तो वो देखेंगे। 108वीं सेशन हुई है अभी इंडियन साइंस कांग्रेस के, तो इसको कौन अप्रूव करता है, किसके द्वारा इसको लॉन्च किया जाता है, तो ये सारा पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक हमारा रहेगा इंडियन साइंस कॉन्फ्रेंस। ठीक है, इंडियन साइंस कांग्रेस को किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, पीएम modi जी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया। और यहाँ पे क्या बोला गया है, भारत में साइंस को आत्मनिर्भर बनाने वाले होने चाहिए। ठीक है, साइंस के प्रयास बड़ी उपलब्धियों में तभी बदले जा सकते हैं जब वो लैब से निकलकर लैंड तक पहुँच पाए। मतलब जो जो आविष्कार हम करते हैं साइंस के अंदर, उनको अगर हम लैब से निकाल कर अगर ग्राउंड रियलिटी पे आ, लगा सकेंगे, स्टार्ट कर सकेंगे, तभी उसके परिणाम हमको निकल के दिखेंगे अच्छे से, जब उनका प्रभाव ग्लोबल से लेकर ग्रास रूट तक हो, यानी कि हर एक इंसान को वो प्रभावित करें और उनका जो आ, कारण है, जो मोटिव है, जिस वजह से हमने उनके अंदर प्रयास किए गए थे, अगर वो उन चीज़ों को पूरा कर पा रहा है तभी जाके उसका फ़ायदा हो पाएगा, जब उसका विस्तार जनरल से लेकर ज़मीन तक हो। साइंस के क्षेत्र में भारत ने तेज़ी से वर्ल्ड की टॉप कंट्रीज़ में शामिल हो रहा है। 2015 तक 130 देशों की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के अंदर हमारा नंबर कौन सा था, इक्यासीवां नंबर था। लेकिन जो 2022 का डेटा आया उसके अंदर हमारा नंबर कौन सा पहुंच गया, कौन से स्थान पे पहुंच गया, हम 40वें नंबर पे पहुंच गए। 21वीं सदी के आज के भारत में हमारे पास दो चीज़ें बहुतायत में है। पहला तो डेटा, हमारे पास हर तरह का डेटा है। हमारी कंट्री में इतने लोग हैं ना, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन है हमारी कंट्री की, उस वजह से हमारे पास डेटा की कोई कमी नहीं है। दूसरा, हमारे पास टेक्नोलॉजी की कमी नहीं है। इन दोनों में भारत की साइंस को नई उपलब्धियों में, बुलंदियों में पहुंचाने की बहुत बड़ी क्षमता है। अगले 25 वर्षों में भारत जिस ऊंचाइयों पर होगा उसमें भारत की वैज्ञानिक शक्ति की बहुत बड़ी भूमिका रहेगी। साइंस में पैशन के साथ जब देश की सेवा का संकल्प जुड़ जाता है तो नतीजे अभूतपूर्ण आते हैं। तो यहाँ पे क्या बात कही गई है, एक सौ आठ आठवां सेशन अभी स्टार्ट हुआ है इंडियन साइंस कांग्रेस का, और इसको किसने स्टार्ट किया गया, इनोग्रेट किया गया है, इसका पीएम modi जी के द्वारा किया गया। प्राइम मिनिस्टर इसको इनोग्रेट करते हैं। और इस साल का जो थीम था, science and technology for sustainable development with women's empowerment. तो यहाँ पे वुमेन्स की पार्टिसिपेशन की बात की गई है साइंस के टेक साइंस एंड टेक्नोलॉजी के और उसको बढ़ावा देने में।
Importance of women's participation. Increasing participation of women is reflection of the process of the society and science. Today the country's thinking is not only that women should be empowered through science, कि भाई वुमेन्स को केवल साइंस के द्वारा ही एम्पावर नहीं करना चाहिए, but science should also be empowered with the participation of women, कि भाई साइंस की बुलंदियों को छूने में वुमेन्स के पार्टिसिपेशन की भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। INDIA के अचीवमेंट्स की बात करें तो जो कि हमने अभी रिसेंट में पढ़ा ही है, अभी थोड़ी देर में, कि भाई 40वें नंबर पे हम पहुंच गए थे ग्लोबल इंडेक्स के अंदर, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में, जो कि 2015 में हमारा रैंक कौन सा था, 81वां था। और INDIA केवल टॉप कंट्रीज़ में शामिल है, टॉप की 3 कंट्रीज़ में शामिल है जहाँ पे पीएचडी स्कॉलर्स का नंबर सबसे ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा यहाँ पे स्टार्टअप इकोसिस्टम भी है। तो ये सब हमने पढ़ ही लिया। ऊपर से देखो साइंस के अंदर अभी हम क्या क्या लॉन्च किया है हमने last year, national hydrogen mission को लॉन्च किया था INDIA के 75वें इंडिपेंडेंस डे पे 15 अगस्त 2021 को, ठीक है। और अभी रिसेंट में इसको अप्रूव कर दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। आज इसी चैप्टर में इसको भी हम कवर करने वाले हैं। What is science congress with the history dated back to 1914। 1914 में इसकी शुरुआत की गई थी, जहाँ पे बड़े-बड़े साइंटिस्ट, रिसर्चर्स और साइंस टीचर्स और even professor from college and universities, उनको भी एकजुट यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म पे लेके आया गया, जहाँ पे वो अपने स्टूडेंट से क्या करते थे, इंटरेक्ट करते थे, जनरल पब्लिक से बातें करते थे, मैटर ऑन द साइंस, ठीक है, उनको बताते थे कि साइंस की इम्पोर्टेंस क्या है। और सबसे पहला जो सेशन कब हुआ था कांग्रेस का, इंडियन साइंस कांग्रेस का, वो हुआ था 1914 के अंदर। और इसके ऑर्गेनाइजर्स की बात करें तो इंडियन साइंस कांग्रेस एसोसिएशन इसको ऑर्गेनाइज करती है, जो कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी है। किसके सपोर्ट से काम करती है? ये काम करती है department of science and technology के सपोर्ट से काम करती है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का पार्ट है। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो कि है एक नई स्कीम यानी कि बाइंड स्कीम। इसको कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। इसका फुल फॉर्म की बात करें तो broadcasting infrastructure and network development. इसके अंदर गवर्नमेंट ने आउटले कितना दिया है, पच्चीस सौ उनतालीस पॉइंट छः एक करोड़ यहाँ पे खर्च किए जाएंगे। Government reiterates its commitment to development, modernization and strengthening of Doordarshan and Akashvani infrastructure and service. तो यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कह रही है कि बाइंड स्कीम के माध्यम से, बाइंड स्कीम के माध्यम से ये जो है ना प्रसार भारती हो गया, दूरदर्शन हो गया, इनको डेवलप करेगी, फिर से इनको मॉडर्नाइज करेगी और जो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विसेज है इनको और बेहतर बनाई जाएगी। Scheme to financially support Prasar Bharati in expansion, और उसको अपग्रेड करने का, यानी कि जो उसका ब्रॉडकास्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर उसको अपग्रेड किया जाएगा, जितने भी कंटेंट पहले दिखाए जाए थे उनको फिर से डेवलप किया जाएगा और काफ़ी सारा सिविल वर्क यहाँ पे किया जाएगा।
इसके बेनिफिट्स की बात करें तो major upgradation to create better infrastructure, widen reach to left wing extremism, border और स्ट्रेटेजिक एरिया तक भी इसको पहुंचाया जाएगा। Provide high quality content to the viewers. जो पहले यहाँ पे काफ़ी देखो जब डी टू एच नहीं होती थी और ये सब बड़ी-बड़ी ऑनलाइन सिस्टम नहीं होता था, तब ज़्यादातर लोग क्या देखते थे, दूरदर्शन ही देखते थे न्यूज़ वगैरह के लिए, प्रसार भारती सुनते थे। तो अभी उसी चीज़ को है ना एक नए लेवल पे ले जाने की यहाँ पे गवर्नमेंट बात कर रही है। बेनिफिट क्या-क्या रहेंगे इसके? एक तो हाई क्वालिटी कंटेंट यहाँ पे डेवलप किया जाएगा जो कि डोमेस्टिक इवन हमारी कंट्री के लिए और इंटरनेशनल ऑडियंस को ध्यान में रखते हुए बनाया जाएगा। अवेलेबिलिटी और diverse content by upgrading capacity of DTH platform to accommodate more channels. तो इसके अंदर और चैनल्स को भी ऐड करने की गवर्नमेंट यहाँ पे बात की गई है। Purchase of OB vans, digital upgradation of Doordarshan and air studio to make them HD ready. उनकी, उनको हाई डेफिनेशन के अंदर यहाँ पे कन्वर्ट करने की बातें गवर्नमेंट के द्वारा की जा रही हैं। तो ये पूरी की पूरी ये मैंने यहाँ पे आपको इसके माध्यम से बता ही दिया, तो सब कुछ वैसा ही है इसके अंदर। और one more thing, it will increase the coverage of air FM frequency modulation transmitter in the country to 66% by geographical area. तो जो ट्रांसमीटर की जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज़ कर दिया जाएगा, उसकी कवरेज को करीबन 66% तक, और साथ ही साथ जो कि पहुंच पाएगी 80% पॉपुलेशन को। और इस स्कीम के थ्रू फ्री डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा करीबन 8 lakh DD free dishes set top boxes को, जो कि पीपल्स को जो कि रिमोट एरिया, ट्राइबल एरियाज और बॉर्डर एरियाज के अंदर रहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक रहेगा introducing the world wild life conservation bond के बारे में। वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड क्या है, इनको किसके द्वारा अभी लॉन्च किया गया है? इनको लॉन्च किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा 2022 के अंदर। वर्ल्ड का पहला वाइल्ड लाइफ बॉन्ड होगा जिसके द्वारा ये रेज करना चाहते हैं कितने रुपए, करीबन 150 मिलियन US डॉलर्स, जो कि पूरा का पूरा पैसा किसके कंजर्वेशन के लिए यूज़ होगा, वो होगा ब्लैक राइनोज के कंजर्वेशन के लिए यूज़, क्योंकि ब्लैक राइनोज कहाँ पे, साउथ अफ्रीका के अंदर, और उनका नंबर काफ़ी कम हो चुका है। वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड अपने ही आप में पहले ऐसे बॉन्ड हैं जो कि रेज कर रहे हैं कितना, 150 मिलियन डॉलर्स को, जो कि पूरा का पूरा पैसा ब्लैक राइनो की पॉपुलेशन को इंक्रीज़ करने में लगाया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बात की जा रही है 5 राइनो ग्लोबली स्पीसीज प्रेजेंट है, करीबन वाइट और ब्लैक राइनोज मोस्टली पाए जाते हैं अफ्रीका के अंदर। ग्रेट वन हॉर्न, जावन और सुमात्रन ये पाए जाते हैं करीबन साउथ अफ्रीका और आ, Almost all of them are white rhinos and the black rhinos is decreasing day by day. देखो INDIA के अंदर कौन से पाए जाते हैं? INDIA के अंदर पाए जाते हैं ग्रेट वन हॉर्न, जो कि अपने इस स्पीशीज़ के अंदर सबसे साइज में सबसे बड़े रहते हैं। अब बात करते हैं INDIA के बारे में कि INDIA में कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। पहला तो मोस्टली असम एरिया के अंदर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं और असम के अंदर सात नेशनल पार्क है, रायमोना, मानस, ओरांग, नामेरी, काजीरंगा, डिब्रू सिकाओ और दिहिंग पटकाई। जो छठा रायमोना नेशनल पार्क ये कब नोटिफाई हुआ था? 2021 के अंदर, और ये भी जून 2021 में हुआ था। जो सातवां था Dehing Patkai. What are the key points related to one horn rhino? There are five species of rhino, यानी कि white and black black rhino Africa के अंदर, greater one horn Javan and Sumatran rhino ये एशिया के अंदर पाए जाते हैं। Black rhino critically endangered category में आते हैं, वाइट नियरली थ्रेटन में आते हैं, वन हॉर्न वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आते हैं और जावन क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आते हैं। और साथ ही साथ सुमात्रन जो रहीनो वो भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं और मलेशिया से तो ये विलुप्त भी हो चुके हैं। Only one horned rhino is found in India and also known as Indian rhino is the largest of the rhino species. जो रहीनो की स्पीसीज है उसके अंदर जो साइज में सबसे बड़े हैं ना वो इंडियन रहीनो ही है। It is identified by a single black horn and grey brown hide with skin folds. तो इनका जो हॉर्न का कलर कैसा होता है? ब्लैक होता है, और जो बॉडी के स्किन फोल्ड्स का कलर कैसा होता है? ग्रे ब्राउन होता है। ये प्राइमली ग्रेज करते हैं with a diet consisting almost entirely by grasses as well as leaves, branches of shrubs, trees, fruits and aquatic plants. इनके हैबिटेट की बात करें तो the species is restricted to small habitats, यानी कि Indo Nepal Terai region, northern western Bengal और असम रीजन के अंदर ज़्यादातर पाए जाते हैं। INDIA की बात करें तो केवल INDIA के अंदर कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? असम, वेस्ट बंगाल और उत्तर प्रदेश के अंदर। असम के अंदर इनकी 2640 संख्या है, जो कि चार प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर मिल जाएंगे आपको। Pobitora wild life sanctuary, wild life reserve sorry, Rajiv Gandhi Orang national park, Kaziranga national park और साथ ही साथ मानस नेशनल पार्क, जिसमें से 2400 तो केवल Kaziranga national park tiger reserve के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएंगे। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आते हैं आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, साइटीज़ के अपेंडिक्स वन में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के स्केड्यूल वन में। और इनकी थ्रेट की बात करें तो इनके हॉर्न्स के लिए इनको मार दिया जाता है, ठीक है। हैबिटेट लॉस के कारण भी काफ़ी कम हो जा रहे हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी की वजह से भी इनकी संख्या कम होती जा रही है, साथ ही साथ इनकी जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो भी ख़त्म होती जा रही है।
अब बात करते हैं इनके कंजर्वेशन के लिए क्या क्या एफर्ट्स किए जा रहे हैं। There are five rhino range nations, यानी कि INDIA, भूटान, नेपाल, इंडोनेशिया और मलेशिया के अंदर पाए, पाए जाते हैं ना एशिया में ही। तो सबने मिलके एक डिक्लेरेशन साइन किया गया जिसका नाम था the new the New Delhi declaration on Asian rhino 2019 के अंदर ये किया गया था। और इसका काम क्या था, इन राइनोज को प्रोटेक्ट करना और कंजर्व करना। Recently ministry of environment, forest and climate change ने एक प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया था जिसका क्या काम था, डीएनए को प्रोफाइल क्रिएट करना, ठीक है, डीएनए प्रोफाइल क्रिएट करना इन राइनोज की जो हमारी कंट्री के अंदर है। नेशनल राइनो कंजर्वेशन स्ट्रेटेजी, इसको भी 2019 के अंदर लॉन्च किया गया था to conserve greater one horn rhinos. Indian rhino vision 2022 2005 में इसको लॉन्च किया गया था। It was an ambitious effort to attain the wild population of at least 3000 greater one horn rhino spread over seven protected area in the Indian state of Assam by the year of 2020। अभी यहाँ पे बात करेंगे हम हमारे नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में, ठीक है। इसमें इसको यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है और एक्सपेक्टेड कर रहे हैं कि इसकी डिलीवरीज कब से स्टार्ट हो जाएंगी, 2030 से। और यहाँ पे एक आइडिया लगाया जा रहा है कि करीबन करीबन 5 million metric ton green hydrogen gas हम एनुअली प्रोडक्ट कर पाएंगे, ठीक है, उसका प्रोडक्शन कर पाएंगे। किसकी मदद से? करीबन 60 से 100 गीगावाट इलेक्ट्रोलाइजर कैपेसिटी के साथ में हम पाँच मेगा पाँच मिलियन मैट्रिक टन को एटलीस्ट प्रोड्यूस कर पाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे 125 गीगावाट की रिन्यूएबल कैपेसिटी एनर्जी को भी हम जनरेट कर पाएंगे। किसकी मदद से? ग्रीन हाइड्रोजन गैस की मदद से। इसके अंदर टोटल आउटले कितना अप्रूव हुआ है? करीबन 19,744 करोड़ का, जिसमें से जिसकी मदद से अगर ये पूरा प्रोजेक्ट सही तरीके से स्टार्ट हो गया, ठीक है, तो हम करीबन 1 लाख करोड़ की इंपोर्ट की सेविंग कर पाएंगे। जो हम फॉसल फ्यूल्स INDIA के अंदर इंपोर्ट करते थे जिससे एनर्जी जनरेट होती थी, तो उनको उनके ऊपर डिपेंडेंस हमारी ख़त्म हो जाएगी, तो 1 लाख करोड़ हम यहाँ से बचा लेंगे। साथ ही साथ 50 मिलियन मैट्रिक टन CO2 का एमिशन हम ख़त्म कर देंगे, 6 लाख जॉब क्रिएट कर देंगे और सालाना इसके अंदर करीबन 8 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट की भी उम्मीद की जा रही है। इस आउटले के अंदर क्या क्या इंक्लूड होगा? 17,490 करोड़ साइट प्रोग्राम के लिए दिए जाएंगे, चौदह सौ छियासठ करोड़ पायलट प्रोजेक्ट्स के लिए, 400 crore R and D research and development के अंदर जाएंगे, 388 करोड़ करीबन जो अदर मिशंस कंपोनेंट होंगे इसी मिशन के रिलेटेड उसके अंदर खर्च होंगे। और इससे क्या क्या हमको एक्सपेक्ट होगा, क्या क्या आउटकम्स रहेंगे इसकी, तो वो वही जो अभी हमने पढ़ा है, 5 million metric ton per annum हम डेवलप कर पाएंगे हाइड्रोजन का, ग्रीन हाइड्रोजन का।
है ना। और रिन्यूएबल एनर्जी की भी कैपेसिटी इंक्रीज कर पाएंगे करीबन 125 गीगावाट कंट्री के अंदर। 8 लाख करोड़ का टोटल इन्वेस्टमेंट इसके अंदर होने की उम्मीद है। 6 लाख करोड़ जॉब्स को जनरेट कर पाएंगे। साथ ही साथ 1 लाख करोड़ हम पैसे बचा लेंगे दूसरी कंट्रीज से फॉसिल फ्यूल जो इंपोर्ट करते हैं हमारी कंट्री के अंदर उनको रोक के। और साथ ही साथ 50 million metric ton annual green house gas emission को ख़त्म कर पाएंगे। बेनिफिट्स की बात करें तो वही हमने देख ही लिया, एक तो डीकार्बनाइजेशन होगा इंडस्ट्रीज़ का, कार्बन एमिशन ख़त्म हो जाएगा, है ना, फॉसिल फ्यूल्स पे हमारी डिपेंडेंस ख़त्म हो जाएगी। साथ ही साथ INDIA के अंदर ही हमारी इतनी कैपेबिलिटीज़ बढ़ जाएंगी कि हम INDIA में इसको मैन्युफैक्चर कर पाएंगे। और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी बढ़ जाएंगी, करीबन 6 लाख जॉब्स यहाँ पे इंक्रीज़ करने की बात कही जा रही है। तो ये सारे बेनिफिट्स हमको इससे होंगे। तो बात करते हैं कि हाइड्रोजन, देखो ब्राउन हाइड्रोजन भी होती है जो कि hydrogen produced as a product on industrial processes. साथ ही साथ ग्रे हाइड्रोजन जो कि फॉसिल फ्यूल से प्रोड्यूस होती है। ब्लू हाइड्रोजन जिसके अंदर hydrogen produce using fossil fuels but CO2 इसके अंदर कैप्चर की जाती है। ग्रीन हाइड्रोजन के अंदर क्या है, इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस को यूज़ किया जाता है, यानी बिजली को, ठीक है। सोलर से हम बिजली को जनरेट करेंगे और जो एच टू ओ को ये बॉन्ड है, है ना, यहाँ से बिजली को अगर गुजारेंगे, इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे। इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब क्या है, इलेक्ट्रो मीन्स इलेक्ट्रिक यानी कि बिजली होगी, लाइसिस मीन्स किसी चीज़ को तोड़ना, तो है ना, बिजली की मदद से इसके बॉन्ड को तोड़ देंगे जहाँ पे ऑक्सीजन अलग हट जाएगा और हमारे पास प्योर हाइड्रोजन बच जाएगी। तो इसके अंदर हम है ना किसी भी तरह का सी ओ टू का एमिशन नहीं कर पा रहे, तो यहाँ पे जीरो कार्बन रिलीज हो रहा है। इसी वजह से इसको क्या बोला जाता है, ग्रीन हाइड्रोजन बोला जाता है। तो ये सब मैंने आपको वहाँ पे पढ़ाई दिया। साइट स्कीम का क्या मतलब है, strategic intervention for green hydrogen transmission programme. इसके अंदर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग करने की बात की जा रही है इलेक्ट्रोलाइजर्स की, जो कि इलेक्ट्रिसिटी से इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस को आ, की वजह से क्या करेंगे, ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करेंगे। तो ये सब हम पढ़ चुके हैं, है ना। तो अगर आपको पढ़ना हो तो एक बार को देख लेते हैं। और कौन से अदर इनिशिएटिव हैं गवर्नमेंट के रिलेटेड टू रिन्यूएबल एनर्जी, तो उनके अंदर पहला कौन सा है, Jawaharlal Nehru national solar mission, साथ ही इंटरनेशनल सोलर अलायंस, फिर पीएम कुसुम, फिर national wind solar hybrid policy, साथ ही साथ रूफटॉप सोलर स्कीम्स। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। कोई भी सुझाव सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन या फिर मेरे Telegram पेज पे मुझे बता सकते हैं। तो मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक हैव ए नाइस डे।